सो हे गाइस, एक बार फिर से Hacker Singh channel पे आप सभी का बहुत बहुत स्वागत करता हूं। तो गाइस आज का ये वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है, क्योंकि गाइस आज के इस वीडियो में मैं आप सभी के साथ शेयर करने वाला हूं कि कैसे आप अपने फ़ोन के हेल्प से एक प्रोफेशनल लेवल के वीडियो को एडिट कर सकते हैं। अगर गाइस आप बिगिनर्स हैं, आपको एडिटिंग नहीं आती है, तो गाइस इस वीडियो को देखने के बाद आप एकदम प्रोफेशनल लेवल के वीडियो को एडिट कर सकते हैं। अगर सिंपल लैंग्वेज में समझे तो गाइस आज का ये वीडियो जो है वो full and final complete KineMaster का tutorial है, जिसको देखने के बाद गाइस आप अपने फ़ोन से एक प्रोफेशनल लेवल के वीडियो को एडिट कर सकते हैं। So guys without wasting our time चलिए हम अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं।
सो हे गाइस, हम आ चुके हैं अपने मोबाइल की स्क्रीन पे। तो गाइस KineMaster video editing करने के लिए सिंपली आपको इस एप्लीकेशन को डाउनलोड कर लेना होगा। एंड I know कि आपने ऑलरेडी इसे डाउनलोड कर रखा है। तो गाइस सिंपली आप इस एप्लीकेशन को ओपन कर लीजिए। ओपन करने के बाद गाइस देखेंगे आपके पास कुछ इस तरीके का इंटरफेस होगा। तो गाइस आपको वीडियो एडिटिंग करने के लिए सिंपली आपको बीच वाले सेक्शन पर टैप करना है और यहाँ पे एस्पेक्ट रेशियो को चूज़ करना है। मान लीजिए मैं यूट्यूब के लिए वीडियो बना रहा हूँ तो सिक्सटीन पॉइंट नाइन रेशियो को सिलेक्ट कर लूँगा और सिलेक्ट करने के बाद गाइस यहाँ पे हमसे पूछता है कि आप अपने वीडियो को सिलेक्ट कीजिए जिसे आप एडिट करना चाहते हो। तो मैं सिंपली इस वीडियो को एक सैंपल के लिए ले ले रहा हूँ और यहाँ पे राइट साइड में एक ऑप्शन दिया जाता है आपको कॉर्नर में देख लीजिए, उस पर आपको सिंपली क्लिक कर लेना है। तो गाइस यहाँ पे देखेंगे ये जो वीडियो का लेयर है वो आपके kinemaster में ऐड हो चुका है। सो गाइस अब बात करते हैं इस वीडियो के लेयर में हम क्या क्या कस्टमाइज कर सकते हैं, क्या क्या एडिटिंग कर सकते हैं। तो सिंपली गाइस आपको इस वीडियो के लेयर पे एक बार टैप कर लेना है। टैप करने के बाद गाइस देखेंगे राइट साइड में आपके पास बहुत सारे जो है ऑप्शन आ जाते हैं। तो गाइस बात करते हैं सबसे पहले ऑप्शन की जो कि है ट्रिम एंड स्लिप। इसका क्या मतलब, चलिए गाइस मैं आपको प्रैक्टिकली बता देता हूँ। मान लीजिए ये वीडियो, इसमें से मुझे कुछ पार्ट को ट्रिम करना है, I mean cut करना है, तो आप इस ऑप्शन के थ्रू इस वीडियो में उस पार्ट को कट कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मुझे यहाँ से ये वाले, ये लेफ्ट साइड वाले पार्ट है उसको कट करना है, तो मैं simply trim to left of play head को क्लिक करूँगा और ये जो गाइस देख सकते हैं ये जो आगे वाला पार्ट है वो कट हो चुका है। अब मान लीजिए उस पार्ट को वापस लाना है तो लेफ्ट साइड में एक अंडो का ऑप्शन मिलता है जो कि सिंपली आपको उस पर क्लिक करते हैं तो वो जो पार्ट आपने कट किया था वो वापस आ जाता है। यहाँ पे और भी बहुत सारे ट्रिम में ऑप्शन दिए जाते हैं, जैसे कि trim to right of playhead, मतलब राइट साइड के प्लेहेड में आप कट सकते हो, कट कर सकते हो। स्प्लिट एट अ प्लेहेड मतलब बीच में भी आप कट लगा सकते हो या फिर कहीं भी ट्रिम कर सकते हो। तो ये है ट्रिम एंड स्प्लिट का फंक्शन। सो गाइस अब बात करते हैं नेक्स्ट जो कि है पैन एंड जूम। अब पैन एंड जूम क्या होता है, मान लीजिए वीडियो ऐसे स्टार्टिंग हो रहा है और एंडिंग पॉइंट में मुझे लेकर जाना है ऐसे छोटा होके, मतलब स्क्रीन ब्लैक हो जाए, तो मैं क्या करूँगा इस ग्रीन स्क्रीन को सिंपली मैं यहाँ पे लाके ड्रॉप कर दूंगा और जब वीडियो को यहाँ पे मैं राइट पे क्लिक कर दूंगा, अब इस वीडियो को प्ले करके देखिएगा इस तो यहाँ पे देख सकते हैं कितनी अच्छी तरीके से जो है ये वीडियो पैन एंड जूम हो रहा है। तो ये होता है पैन एंड जूम का फंक्शन, ठीक है गाइस। तो हम सिंपली इसे अंडो कर लेते हैं, जैसा था वैसा वीडियो हम रख लेते हैं, ठीक है। अब बात करें थ-, इसके थर्ड ऑप्शन की जो कि है साउंड। अब मान लीजिए आपके वीडियो में कोई साउंड है, आप उसे कम करना चाहते हो, तो सिंपली आपको क्या करना है, ये जो आपको स्पीकर वाला ऑप्शन दिख रहा है आपको सिंपली इस पर जीरो कर, जीरो पर ला देना है, जिससे कि क्या होगा आपके वीडियो में जो भी साउंड रहेगा वो पूरा का पूरा कम हो जाएगा। और वही आप इसके वॉल्यूम को इंक्रीज़ करते हैं तो आपका जो साउंड है उसे हंड्रेड परसेंट और ज़्यादा इंक्रीज़ हो जाएगा, ठीक है गाइस। तो ये था हमारा साउंड का फीचर। अब बात करते हैं क्लिप ग्राफिक। अब मान लीजिए आपके वीडियो में कोई क्लिप ऐड करना चाहते हैं, कोई इफेक्ट ऐड करना चाहते हैं, तो इस चीज़ के हेल्प से आप बहुत ईजिली ऐड कर सकते हैं, ठीक है गाइस। तो यहाँ पे मान लीजिए मैं यहाँ से कोई एक क्लिप को ऐड कर लेता हूँ, जैसे कि basic title, no no basic title उतना खास नहीं लग रहा, अम, इसमें से कोई एक को मैं यहाँ से चूज कर लेता हूँ और सिंपली इस पर कुछ लिख देता हूँ, जैसे कि welcome, welcome to my channel. Okay guys, तो वेलकम मैंने लिख दिया, ठीक है। अब मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक कर दूंगा। क्लिक करने के बाद गाइस देखिए ये वीडियो कैसा प्ले होगा। तो देख सकते हैं कितना मस्त दिख रहा है, मतलब हे-, हेलो करके एकदम नीचे से एक इफेक्ट की तरह आ जाए। तो यही होता है क्लिप एंड ग्राफिक का मतलब, ठीक है गाइस। सो गाइस अब बात करते हैं हम नेक्स्ट ऑप्शन जो कि है स्पीड। अब मान लीजिए आपके वीडियो को नॉर्मल स्पीड आपके वीडियो का और आप उसको इंक्रीज करना चाहते हैं,
तो गाइस सिंपली आपको क्या करना है, 1.5 या फिर 2 पर ला के रख देना है, जिससे कि क्या होगा इसका जो लेंथ है वीडियो का वो कम हो जाएगा और स्पीड जो है वो इंक्रीज हो जाएगा। जैसे कि मैं आपको एक एग्जांपल दिखा देता हूँ। मैंने इसे सेव कर दिया और इस वीडियो को प्ले करता हूँ, देखिए कितना फास्ट हो गया, ठीक है। तो मैं इसे नॉर्मल पे वापस रख दे रहा हूँ जिससे कि हमें कोई प्रॉब्लम ना हो, और मैं इसे सिंपली सेव कर दूंगा। तो इससे आप अपने वीडियो में स्पीड को मेंटेन कर सकते हो। नेक्स्ट ऑप्शन जो है वो रिवर्स है। अब रिवर्स क्या होता है, मान लीजिए जो आपका वीडियो है, आप कोई यूट्यूब, अ, कोई टिकटॉक या फिर इंस्टाग्राम के लिए कोई वीडियोस बना रहे हैं, तो वहाँ पे कोई कोई बहुत सारा जो चीज़ें वो रिवर्स यूज़ करते हैं, तो यहाँ पे आप भी रिवर्स कर सकते हैं। जैसे कि मैंने इस वीडियो के क्लिप पे टैप किया, टैप करने के बाद सिंपली मैं इसे रिवर्स पे क्लिक कर दूंगा। तो रिवर्स पे क्लिक करने के बाद जो है ये रिवर्सिंग मतलब प्रोसेस होने लगा और आपके वीडियो को रिवर्स कर देगा, जिससे कि आपका वीडियो जो है वो उल्टा प्ले होने लगेगा, ठीक है गाइस, उल्टा प्ले होने लगेगा। ये छोटा क्लिप है, इसकी वजह से आपको अच्छी तरीके से समझेगा नहीं। वही अगर थर्टी टू फिफ्टीन सेकेंड्स का क्लिप रहता तो उसमें आप अच्छी तरीके से समझ आते कि रिवर्स क्या होता है। उसके बाद जो है नेक्स्ट ऑप्शन है rotate and mirroring. I know कि रोटेट एंड मिररिंग तो आप अच्छी तरीके से जानते रहेंगे, मुझे नहीं लगता इसके बारे में बताना ज़रूरी है। सो गाइस बैक आते हैं, नेक्स्ट ऑप्शन जो है इसका कलर फिल्टर। अब मान लीजिए आपका जो वीडियो है उसका जो कलर वो काफ़ी ज़्यादा कम है या फिर काफ़ी ज़्यादा ब्राइटनेस है, तो आप उसे कूल में कोल्ड में कैसे रख सकते हैं। इसी कलर फिल्टर के ऑप्शन की हेल्प से आप अपने वीडियो के कलर को एडजस्ट कर सकते हैं। जैसे कि मान लीजिए मैं कोल्ड में क्लिक करता हूँ और यहाँ से कोई भी एक वीडियो के फिल्टर को सिलेक्ट कर लेता हूँ, जैसे कि मैं zero, C O three select कर लेता हूँ। अब देखिए यहाँ पे जो इस वीडियो का
ब्राइटनेस है वो थोड़ा सा डिफरेंट लग रहा है। तो इस चीज़ की हेल्प से आप अपने वीडियो के फिल्टर को चेंज कर सकते हो, अपने वीडियो के कलर को चेंज कर सकते हो बहुत ही ईजीली। सो हे गाइस, अब बात करते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की जो कि है adjustment. Same as a colour filter है, यहाँ पे आपको तीन ऑप्शन मिल जाते हैं। फर्स्ट है ब्राइटनेस, सेकंड है कॉन्ट्रास्ट एंड थर्ड है सैचुरेशन। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आप अपने वीडियो के ब्राइटनेस को कैसा रखना चाहते हो, कॉन्ट्रास्ट को कैसा रखना चाहते हो। ठीक है गाइस, मैं अभी यहाँ पे सेम रहने दूंगा, सबको जीरो ही रहने दूंगा, नहीं तो ये वीडियो जो है काफ़ी ज़्यादा गंदा दिखने लगेगा और इसे सिंपली मैं सेव कर दूंगा। ठीक है सो गाइस, अब बात करते हैं इसके नेक्स्ट ऑप्शन की जो कि है EQ। इस एप्लीकेशन का सबसे बेस्ट फीचर जो है मुझे यही लगता है। इसमें क्या होता है एक्चुअली आपके वीडियो में कोई बेस है, उसका जो बूस्टर है, मतलब उसका जो बेस है वो काफ़ी ज़्यादा बूस्ट हो चुका है, काफ़ी ज़्यादा इंक्रीज है। तो आप यहाँ से बेस रिड्यूसर पे क्लिक करते तो आपके वीडियो का जो बेस है वो काफ़ी ज़्यादा रिड्यूस हो जाएगा, मतलब कम हो जाएगा, वो मीडियम लेवल में आ जाएगा और काफ़ी अच्छा लगता है। यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं जो कि आप अपने वीडियो के ऑडियो में इस्तेमाल कर सकते हैं। ठीक है गाइस, सो गाइस अब बात करते हैं हम अपने नेक्स्ट ऑप्शन की जो कि है वॉल्यूम इनवलप। अब इसका मतलब क्या होता है? वॉल्यूम इनवलप एक ऐसा टूल है गाइस जिसके हेल्प से आप अपने वॉल्यूम के ट्रैक को कम या ज़्यादा कर सकते हैं, मतलब आप उस साउंड को कम या ज़्यादा कर सकते हैं। मान लीजिए आपके इस वीडियो में दो से तीन ट्रैक है, ऑडियो का दो से तीन ट्रैक है, तो आपको क्या करना है, सिंपली उस पॉइंट पर लेकर जाना है जहाँ पे आपको अपने वॉल्यूम को कम करना है और वहाँ पे ले जाने के बाद सिंपली आपको वॉल्यूम इनवलप को डाउन कर देना है। तो इससे क्या होगा कि वो जो सेकंड ट्रैक का ऑडियो था वो प्ले होगा और वही फर्स्ट ट्रैक वाला जो ऑडियो है वो पूरी तरीके से म्यूट हो जाएगा। मतलब आप उसे मीडियम में भी रख सकते हैं, म्यूट में भी रख सकते हैं, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। सो हे गाइस, जब बात करते हैं अपने वीडियो की नेक्स्ट ऑप्शन की जो कि है रिवर्ब। सो गाइस, इस वीडियो में कोई साउंड है जिसकी वजह से आपको इस रिवर्ब का और मतलब अच्छी तरीके से समझ में नहीं आएगा, बट मैं आपको बता देता हूँ रिवर्ब क्या है। एक्चुअली आपके वीडियो में जो साउंड है उसे ये कस्टमाइज कर देता है, मतलब फिल्टर कर देता है। यहाँ पे बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं जैसे कि केव है, अरेना है, क्रंच है, इको रूम है, हॉल डिले है, स्प्रिंग रिवर्ब है, स्टूडियो। यहाँ पे बहुत अलग अलग प्रकार के जो है यहाँ पे ऑप्शंस दिए गए हैं जिसको आप अपने ऑडियो क्लिप में इस्तेमाल कर सकते हो और अपने ऑडियो को और भी ज़्यादा इंटरेस्टिंग बना सकते हैं। ठीक है गाइस, सो हे गाइस, जब बात करते हैं अपने नेक्स्ट ऑप्शन की जो कि है वॉइस चेंजर। इस वीडियो में कोई ऑडियो क्लिप नहीं है जिसकी वजह से मैं ये नहीं बता सकता कि वॉइस चेंजर होता क्या है, लेकिन हाँ ज़रूर मैं ये बता सकता हूँ कि वॉइस चेंजर की हेल्प से आप क्या कर सकते हो। मान लो जैसे आपके वीडियो में कोई ऑडियो क्लिप है और वो कोई मैन का है या फिर बॉय का है, तो आप उसे चेंज करके मैन में ला सकते हो या फिर वुमेन में ला सकते हो, या फिर कंप्यूटर का साउंड निकाल सकते हो, फिर रोबोट का यहाँ पे और भी बहुत सारे ऑप्शन दिए गए हैं जिसको यूज़ करके आप अपने ऑडियो को चेंज कर सकते हो, ठीक है। नेक्स्ट ऑप्शन है इसकी जो कि है विग्नेट। विग्नेटिक क्या है, मतलब मान लीजिए अगर आप इसे इनेबल करते तो आपका जो वीडियो है उसका कॉन्ट्रास्ट जो है वो कॉर्नर साइड में काफ़ी ज़्यादा कम हो जाएगा और सेंटर में इसका जो कॉन्ट्रास्ट है वो इंक्रीज हो जाएगा, ब्राइटनेस जो है इसका इंक्रीज हो जाएगा, जिससे वीडियो काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग देता है और इसका लुक भी काफ़ी बेस्ट लगता है, ठीक है। सो ये जब बात करते हैं नेक्स्ट ऑप्शन जो कि है एक्सट्रैक्ट ऑडियो। इसका क्या मतलब है, अब मान लीजिए आपके वीडियो में कोई एक ऑडियो है, उससे आप एक नेक्स्ट दूसरे लेयर में ऐड करना चाहते हैं या फिर उस वीडियो से उस ऑडियो को निकालना चाहते हैं, तो सिंपली आपको एक्सट्रैक्ट ऑडियो पे क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद गाइस देखेंगे आपका जो वीडियो का ऑडियो है वो ऑटोमेटिक एक्सट्रैक्ट हो चुका है, मतलब वो एक दूसरे लेयर में आकर ऐड हो चुका है। तो आप इसको यहाँ से डिलीट भी कर सकते हैं या फिर इसको यूज भी कर सकते हैं, ये डिपेंड करता है आपके ऊपर। सो इस वीडियो काफ़ी ज़्यादा बड़ा हो गया और मैं नहीं चाहता कि वीडियो और भी ज़्यादा लंबा हो, नहीं तो आप भी बोर होने लगेंगे। सो गाइस इसका नेक्स्ट पार्ट मैं जल्द ही इस यूट्यूब चैनल पर डालूंगा, तो गाइस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलना।
So hey guys, I hope आपके लिए वीडियो हेल्पफुल रही होगी। तो कुछ वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कर दीजिएगा और अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो नीचे दिए गए लाल बटन को दबा के चैनल को अभी के अभी सब्सक्राइब कर लीजिए और साथ ही साथ बेल आइकन को प्रेस कर लीजिएगा ऐसे वीडियोस को देखने के लिए। सो गाइस आज के लिए इतना ही, मिलते हैं अगले वीडियो में नए और इंटरेस्टिंग टॉपिक के साथ। तब तक के लिए गाइस बाय बाय।